नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, मैं डॉक्टर निधि गर्ग NIOS के Community Health ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम यहाँ पर मानव शरीर रचना एवं क्रिया विज्ञान के कुछ practical एस्पेक्ट्स लेकर के उपस्थित हुए हैं। अब तक हमने काफ़ी सिस्टम्स के बारे में पढ़ चुके हैं, जैसे कि skeletal system, digestive system, respiratory system आदि। आज हम यहाँ पर एक नया सिस्टम, Excretory System अर्थात उत्सर्जन तंत्र लेकर उपस्थित हुए हैं। आज हम इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे, बताएंगे कि ये क्या है। जैसा कि आप जानते हैं, हम भोजन करते हैं। इस भोजन से हमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा आदि पदार्थ प्राप्त होते हैं। ये पदार्थ पचने के बाद पाचन नलिका से अर्थात डाइजेस्टिव सिस्टम से रक्त कोशिकाओं द्वारा शरीर के विभिन्न टिश्यूज़ में, सेल्स में पहुंचते हैं, जहां ये मेटाबॉलिज्म अर्थात चयापचय की क्रियाओं से शरीर की कोशिकाओं में लगातार होने वाले टूट-फूट और मरम्मत से कई प्रकार के अपशिष्ट पदार्थ, वेस्ट प्रोडक्ट्स जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प, अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड आदि हानिकारक पदार्थ बनते हैं। मानव शरीर से इन्हें बाहर निकालना अनिवार्य होता है, क्योंकि ये मानव शरीर में अगर संचित रहेंगे तो ये नुकसान पहुंचाएंगे, क्योंकि ये विषैले होते हैं। किसी जीव के शरीर से इस विषाक्त अपशिष्ट अर्थात टॉक्सिक वेस्ट को बाहर निकालने की प्रक्रिया उत्सर्जन अर्थात एक्सक्रीशन कहलाती है। कार्बन डाइऑक्साइड और यूरिया मानव शरीर द्वारा उत्सर्जित किए जाने वाले प्रमुख अपशिष्ट हैं। कार्बन डाइऑक्साइड श्वसन की प्रक्रिया से पैदा होता है और यूरिया यकृत में अप्रयुक्त प्रोटीनों के अपघटन से बनता है। शरीर से अपशिष्ट बाहर निकालने के लिए शरीर में अलग-अलग अंग होते हैं, जैसे त्वचा, फेफड़े, यकृत और वृक्क। त्वचा अपने पसीने के द्वारा कुछ लवणों को बाहर निकालती है और कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प, वाष्प श्वसन क्रिया द्वारा फेफड़ों से बाहर निकल जाते हैं। अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड रक्त के कोशिकाओं द्वारा यकृत में पहुंचते हैं, जहां अमोनिया यूरिया में बदल जाता है। नाइट्रोजन के यौगिक यूरिया और यूरिक एसिड यकृत के द्वारा रक्त में पहुंच, रक्त से गुर्दों में पहुंचते हैं। इस प्रकार गुर्दे यूरिया को रक्त से अलग कर इसका उत्सर्जन करते हैं। शरीर में कार्बोहाइड्रेट तथा वसा के उपचय से अर्थात मेटाबॉलिज्म से कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल वाष्प का निर्माण होता है। कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल वाष्प जैसे उत्सर्जी पदार्थों को फेफड़ों के द्वारा शरीर से बाहर निकाला जाता है। सोडियम क्लोराइड जैसे उत्सर्जी पदार्थ त्वचा द्वारा शरीर से बाहर निकाले जाते हैं। प्रोटीन के उपचयापचय अर्थात मेटाबॉलिज्म से नाइट्रोजन वाले उत्सर्जी पदार्थ जैसे अमोनिया, यूरिया तथा यूरिक अम्ल आदि का निर्माण होता है। ये उत्सर्जी पदार्थ वृक्क के द्वारा शरीर से बाहर निकाले जाते हैं। आइए एक नज़र डालते हैं उत्सर्जी अंग और उत्सर्जी पदार्थों पर, जो अभी हमने पढ़ा है। इनको हमने एक यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में आपको बताया है।
जैसे वृक्क नाइट्रोजनी पदार्थ जैसे यूरिया, यूरिक एसिड, त्वचा से निकलने वाले उत्सर्जी पदार्थ हैं, स्वेद ग्रंथियों द्वारा पानी, यूरिया एवं अन्य लवण, फुफ्फुस अपशिष्ट गैस, कार्बन डाइऑक्साइड, आंतें, इनकी परत कुछ लवणों का उत्सर्जन करती है जो मल के साथ बाहर निकल जाते हैं। यकृत नाइट्रोजनी पदार्थ जैसे यूरिया, अमोनिया आदि। वास्तविक अर्थों में शरीर में बने नाइट्रोजनी विषाक्त अपशिष्ट पदार्थों के बाहर निकालने की प्रक्रिया उत्सर्जन कहलाती है। क्योंकि अधिकतम उत्सर्जन वृक्कों द्वारा किया जाता है, इसलिए वृक्क, जिसे हम किडनी के नाम से जानते हैं, मानव शरीर का मुख्य उत्सर्जक अंग है। अतः इसे मूत्र तंत्र अर्थात यूरिनरी सिस्टम भी कहते हैं। आइए अब जानते हैं मूत्र तंत्र यूरिनरी सिस्टम के बारे में। मूत्र तंत्र के मुख्य अंग हैं दो वृक्क किडनीज, दो मूत्रवाहिनियाँ यूरेटर्स, मूत्राशय जिसे हम यूरिनरी ब्लैडर कहते हैं और मूत्रमार्ग यूरेथ्रा। आप चित्र में देख सकते हैं कि दो किडनी है, साथ में इसके यूरेटर्स जा रहे हैं, नीचे यूरिनरी ब्लैडर है और मूत्र मार्ग है। साथ में ये आपको जो शिराएँ और आर्टरीज दिख रही हैं, ये सारी इनको रक्त पहुंचाती हैं किडनीज को और यहीं से साफ किया हुआ रक्त वापस से शरीर में हृदय में लेकर जाती हैं। आइए सबसे पहले जानते हैं सबसे मुख्य अंग वृक्क के बारे में। ये सेम, जिसे हम बीन्स के नाम से जानते हैं, कहते हैं, ये सेम के बीज के आकार की संख्या में दो होते हैं। ये उदर के पिछले भाग में कशेरुक दंड अर्थात वर्टिब्रल कॉलम के दोनों ओर होते हैं। दाईं ओर का गुर्दा यकृत के कारण थोड़ा नीचे होता है। जैसा आप चित्र में देख पा रहे हैं कि ये दो हैं और जो आपका दाईं तरफ का गुर्दा है वह थोड़ा सा नीचे है बाईं तरफ के गुर्दे से। आप इसका पूरा कोर्स देख सकते हैं कि ये वर्टिब्रल कॉलम के पीछे पड़े हुई हैं, के साथ में हैं और ये दो यूरेटर साथ में जा रहे हैं और नीचे यूरिनरी ब्लैडर है जो कि प्यूबिस में पड़ा हुआ है। प्रत्येक गुर्दा लगभग 11 से 14 सेंटीमीटर लंबा, 6 सेंटीमीटर चौड़ा और 3 सेंटीमीटर मोटा होता है। प्रत्येक गुर्दे के ऊपरी पोल पर अधिवृक्क नामक एक ग्रंथि होती है। जैसा चित्र में आप देख पा रहे हैं कि जो पीले रंग के दो आपको दिखाई दे रहे हैं ये अधिवृक्क हैं। ये जो किडनीज हैं इसके ऊपरी पोल पर हम बता रहे हैं कि अधिवृक्क नामक ग्रंथि होती है, ये हार्मोन्स को सिक्रीट करती हैं। जो ये दो पीले कलर के आपको दिखाई दे रहे हैं ऊपर किडनीज के, इन्हें हम अधिवृक्क ग्रंथि कहते हैं। प्रत्येक गुर्दे में एक अवतल और एक उत्तल सतह पाई जाती है। अवतल अर्थात कनकेव जो अंदर की तरफ है, जहाँ से ये सारी शिराएँ और बाहर अंदर जा रही हैं और रीनल पेल्विस बाहर आ रहा है। अवतल सतह को वृक्कीय नाभिका अर्थात रीनल हाइलम भी कहा जाता है। यहाँ से वृक्क धमनी इस अंग में प्रवेश करती है और वृक्क शिरा तथा मूत्रवाहिनी बाहर निकलती है। जैसा आप चित्र में भी देख पा रहे होंगे कि जो आपका कनकेव सरफेस है, यहाँ से यूरेटर बाहर आ रहा है और जो आपकी रीनल आर्टरी है वो अंदर जा रही है और जो आपकी वेन है, रीनल वेन है, वह नीले रंग की जो है वह शरीर से बाहर आ रही है। गुर्दे का लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन अगर हम उसको लंबाई में काटते हैं तो दो मुख्य संरचनाओं को दर्शाता है। ऊपरी भाग को वृक्कीय वल्कुट अर्थात रीनल कॉर्टेक्स और इसके भीतर के भाग को वृक्कीय मध्यांश रीनल मेडुला कहते हैं। आप जैसे चित्र में देख सकते हैं कि जो आपको ये पॉकेट से दिखाई दे रहे हैं ये आपका मेडुला का पार्ट है और मेडुला के बाहर वाला पार्ट जो प्लेन पार्ट आप देख रहे हैं यह है आपका रीनल कॉर्टेक्स है। जो मेडुला वाला पार्ट है वो डार्क ब्राउन कलर का अंदर आपको दिखाई दे रहा है। यहीं से आपका ये रीनल पेल्विस ये मिल कर के रीनल पेल्विस बनाता है और ये बाहर आके यूरेटर की फॉर्म ले लेता है जो कि यूरिनरी ब्लैडर मूत्राशय तक जाता है। यहीं इसके ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे भी कि अधिवृक्क ग्रंथियाँ हैं और ये आपकी आयोटा से निकलने वाली ब्रांचेज हैं जो कि नीचे तक आ रही हैं। वृक्क धमनी है, वृक्क शिरा है और ये आपका पूरा एक चित्र आप इसका देख सकते हैं। आप इसमें अच्छे से इसको देख पाएंगे। वृक्क की आंतरिक संरचना जो भी हमने आपको बताया कि बाहर जो वल्कुट का पार्ट है जहाँ पर ये आपका दिख रहा है बिल्कुल प्लेन पार्ट है, यहाँ रक्त शिराएँ आपकी जा रही हैं और बीच में मध्यांश जो हम रीनल मेडुला की बात कर रहे हैं वो बीच में जो आपको ये दिखाई दे रहे हैं कटे हुए से हिस्से वो आपके रीनल मेडुला हैं। ये रीनल पेल्विस जिसकी हम बात कर रहे हैं कि यही नीचे जाके यूरिनरी ब्लैडर मूत्र वाहिनी में कन्वर्ट हो जाता है। हमारे वृक्कों में रक्त लगातार प्रवाहित होता रहता है। वृक्क की धमनी रीनल आर्टरी वृक्क में अपशिष्ट पदार्थों से युक्त गंदा रक्त लाती है। वृक्क विषैले पदार्थ जैसे यूरिया व कुछ अन्य अपशिष्ट लवणों और रक्त में मौजूद अतिरिक्त जल का पीले तरल जिसे हम मूत्र कहते हैं के रूप में उनका उत्सर्जन करता है। वृक्क द्वारा साफ किए गए रक्त को वृक्क शिरा रीनल वेन लेकर जाती है। इस प्रकार गुर्दे छानने का काम करते हैं और इन पदार्थों को रक्त से अलग कर देते हैं। एक व्यक्ति के गुर्दे प्रति मिनट लगभग 120 मिलीलीटर रक्त छानते हैं। समस्त रक्त को छानने की क्रिया एक दिन में लगभग 30 बार होती है। छने हुए पदार्थ में यूरिया और यूरिक एसिड के अलावा अन्य हानिकारक पदार्थ भी पानी में घुले होते हैं। ये सभी पदार्थ मूत्र के रूप में शरीर से बाहर निकल जाते हैं। एक दिन में एक व्यक्ति लगभग डेढ़ से दो लीटर तक मूत्र त्याग करता है। आइए अब जानते हैं वृक्काणु रचना, जिसके बारे में अभी हमने जाना था। प्रत्येक वृक्क में असंख्य सूक्ष्म नलिकाएं माइक्रोट्यूब्यूल्स होती हैं, जिन्हें वृक्काणु अर्थात नेफ्रॉन कहते हैं।
नेफ्रॉन वृक्क की कार्यात्मक इकाई, फंक्शनल यूनिट होती है। आप चित्र के माध्यम से देख सकते हैं कि आपका ये जो नेफ्रॉन है, वृक्काणु है, ये कहाँ पाया जाता है। जो आपका मेडुलरी पार्ट है उसके अंदर ये आपका वृक्काणु पाया जाता है, जो कि आप इसको अच्छे से देख सकते हैं, जहाँ पर मूत्र की रचना, मूत्र की निर्माण होता है। नेफ्रॉन के ऊपरी हिस्से पर कप के आकार का एक थैला होता है जिसे हम बोमेन कैप्सूल कहते हैं। बोमेन कैप्सूल के निचले हिस्से पर नली के आकार की छोटी नली ट्यूब्यूल होती है। ये दोनों मिलकर नेफ्रॉन बनाते हैं। नली का एक सिरा बोमेन कैप्सूल से जुड़ा होता है और दूसरा वृक्क की मूत्र एकत्र करने वाली संग्रहण नलिका से जुड़ा होता है। आप ये चित्र में अच्छे से देख सकते हैं, जो आपको ये गोल पार्ट दिखाई दे रहा है यह ग्लोम बोमेन कैप्सूल है। इसके अंदर ये ग्लोमेरुलस पड़ा हुआ है, कोशिका गुच्छ जो पड़ा हुआ है, यहीं पे रक्त छनता है और यहाँ से फिर ये नीचे कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स जो संग्रह नलिका है उनमें जाता है और ये मूत्र निर्माण होते हुए फिर ये छोटी नलिकाओं संग्राहक वाहिनी जो है यहाँ पर ये इकट्ठा होता हुआ यूरेटर में मिल जाता है और वहाँ यूरेटर से मूत्र जो है आपका नीचे यूरिनरी ब्लैडर में आता है। आप ये भी देख सकते हैं कि ये मेडुलरी पार्ट में आपके नेफ्रॉन्स पड़े हुए हैं, उनकी रचना किस प्रकार की है, यह उसमें कैसे पड़े हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। बोमेन कैप्सूल में रक्त केशिका का पुलिंदा होता है, इसे ग्लोमेरुलस कहते हैं, जैसे अभी हमने आपको बताया। इसका एक सिरा वृक्क धमनी से जुड़ा होता है जो इसमें यूरिया अपशिष्ट युक्त गंदा रक्त लाता है और दूसरा सिरा यूरिया मुक्त रक्त के लिए वृक्क शिरा के साथ जुड़ा होता है। ग्लोमेरुलस का काम उसमें से प्रवाहित होने वाले रक्त को साफ करना है। यह प्रक्रिया निस्यंदन अर्थात फिल्ट्रेशन के द्वारा होती है। अब बात करेंगे मूत्रवाहिनी यूरेटर के बारे में। मूत्रवाहिनी दो होती हैं जो वृक्क के दोनों ओर वृक्क द्रोणी रीनल पेल्विस से जुड़ी होती हैं तथा मूत्राशय के पिछले भाग में खुलती हैं। प्रत्येक मूत्रवाहिनी की लंबाई लगभग 25 सेंटीमीटर होती है। मूत्रवाहिनियों से पेरिस्टालसिस वेव के द्वारा मूत्राशय में जाता है। जैसा आप चित्र में देख सकते हैं, जो दो लंबी नली आपको दिखाई दे रही हैं ये मूत्रवाहिनी है और नीचे मूत्राशय है। ये वृक्क से वृक्क द्रोणी रीनल पेल्विस से निकलकर मूत्राशय तक जाते हैं। आप ये फिर से देख सकते हैं चित्र के माध्यम से कि मूत्रवाहिनियाँ जो हैं आपकी वो मूत्राशय में जा रही हैं वृक्क से निकलकर। मूत्राशय यूरिनरी ब्लैडर। मूत्राशय एक ऐसा अंग है जो मूत्र को निकालने से पहले गुर्दों द्वारा उत्सर्जित मूत्र को इकट्ठा करता है। अर्थात ये एक कलेक्टिंग आपका ब्लैडर है जहाँ पर कि यूरिन निकालने से जब आप मूत्र त्याग करते हैं उससे पहले यहाँ पर मूत्र संचित होता है। यह एक लचीली प्रसार डिस्टेंसिबल थैली है जिसमें 200 से 400 मिलीलीटर मूत्र एकत्र हो सकता है।
मूत्र मूत्रवाहिनी के माध्यम से मूत्राशय में प्रवेश करता है। मूत्राशय की सतह पर तीन प्रवेश होते हैं, दो मूत्रवाहिनियों के तथा एक मूत्रमार्ग का। जब मूत्राशय में लगभग 300 से 400 मिलीलीटर मूत्र एकत्र हो जाता है, तब हमें मूत्र त्याग की आवश्यकता उत्पन्न होती है। ये आप चित्र में देख सकते हैं, जो हमने आपको बताया कि मूत्राशय में आपके तीन छेद होते हैं, तीन प्रवेश होते हैं, दो यूरेटर के होते हैं, जैसे आप चित्र में देख सकते हैं, और एक यूरेथ्रा का रहता है, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मूत्र मार्ग यूरेथ्रा। मूत्र मार्ग एक नली है जो मूत्राशय को शरीर के बाहरी भाग के साथ जोड़ता है। आप चित्र में देख सकते हैं मूत्रमार्ग एक नली के समान आपको दिखाई दे रहा है, जो कि यूरिनरी ब्लैडर से बाहर की तरफ आ रहा है। इसी से हम मूत्र त्याग करते हैं। पुरुष और महिला दोनों ही में मूत्र मार्ग का एक उत्सर्जन कार्य मूत्र को बाहर निकालना है और साथ ही पुरुषों में यौन गतिविधि के दौरान वीर्य को एक मार्ग प्रदान करने के रूप में भी इसका एक कार्य अर्थात प्रजनन कार्य भी है। पुरुष में आपका जो मूत्र मार्ग है वह वीर्य को एक मार्ग प्रदान करता है और साथ ही साथ मूत्र त्याग के लिए भी एक रास्ता आपको मार्ग देता है। गुर्दों के कार्य, आइए अब जानते हैं कि गुर्दों के क्या कार्य हैं। चयनित निस्यंदन, फिल्ट्रेशन द्वारा अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालना। जैसा कि हमने अभी देखा ग्लोमेरुलस के द्वारा रक्त का छानना होता है, रक्त का फिल्ट्रेशन होता है, उससे अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकाल देते हैं। पानी तथा इलेक्ट्रोलाइट के संतुलन को बनाए रखना, क्योंकि यहाँ पे जो आप पदार्थों को छानते हैं तो कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स जो शरीर के लिए ज़रूरी हैं उनको शरीर में रखते हैं, बाकियों को बाहर निकाल देते हैं। रक्त के पीएच को बनाए रखना, कैल्शियम स्तर को बनाए रखना, रेनिन नामक एक एंजाइम का उत्पादन करना, एरिथ्रोपोइटिन का उत्पादन करना। आइए अब जानते हैं आपके मूत्र से संबंधित या मूत्र संस्थान से संबंधित कुछ सामान्य समस्याएं जिनका कि एक स्वास्थ्यकर्ता होने के नाते आपको पता होना चाहिए कि किस, कब किस व्यक्ति को आपको डॉक्टर के पास रेफ़र करना है। यदि किसी मनुष्य में यूरिन या मूत्र बहुत कम आ रहा है तो आपको इसको देखना चाहिए कि मूत्र कम क्यों आ रहा है। या तो मनुष्य पानी कम पी रहा है या उसे डिहाइड्रेशन या उसमें निर्जलीकरण हो गया है जिसकी वजह से उसमें मूत्र कम आ रहा है। अगर उसका पानी पीने की वजह से मूत्र कम आ रहा है तो आपको उसका पानी का इंटेक बढ़ाने के लिए, पानी ज़्यादा लेने के लिए बोलना चाहिए, जिसमें कि हम नारियल पानी है, चावल का मांड है, दाल का पानी है, पानी थोड़ा सा ज़्यादा पीने के लिए हम बोल सकते हैं। अगर उसमें उसका मूत्र ठीक आ जाता है तो घबराने की कोई बात नहीं है। यदि इतना करने पर भी मूत्र की क्वांटिटी अगर कम रहती है तो उसे तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए। या फिर आजकल एक लोग एसी में बैठते हैं तो पानी कम पीते हैं, जिसकी वजह से भी यूरिन का त्याग कम होता है, यूरिन कम बनता है। यूरिन जाने की बार बार इच्छा होना, यह दो तीन कारणों की वजह से हो सकता है। यदि आपके मूत्र मार्ग में कोई संक्रमण है तब भी आपको यूरिन जाने की बार बार इच्छा होगी। यदि किसी को मधुमेह, डायबिटीज़ होने का पूर्व चरण है या शिकायत है तो उसमें भी मनुष्य को बार बार जाने की इच्छा होती है। तो इसमें आपको देखना चाहिए कि मनुष्य को बार बार जाने की इच्छा क्यों हो रही है, कहीं उसे मूत्र मार्ग में कोई संक्रमण तो नहीं है या उसका शुगर लेवल तो नहीं बढ़ रहा है जिसकी वजह से उसको यूरिन बार बार जाने की इच्छा हो रही है। तीसरी एक आम समस्या रहती है यूरिन में जलन अर्थात मूत्रदाह। जब भी कोई पेशाब करने जा रहा है, मूत्र त्याग करने जा रहा है तो वह बताता है कि उसके पेशाब में जलन हो रही है, तो वह भी देखना चाहिए कि किस वजह से जलन हो रही है। पानी कम पीने की समस्या है, पानी कम पीने की वजह से हो रहा है या मूत्र मार्ग का कोई संक्रमण है, तो उसको हमें देखना चाहिए। यूरिन अधिक पीले रंग का आ रहा है, इसका अर्थ यह है कि पानी या तो कम पिया जा रहा है या किसी दवाई का सेवन किया जा रहा है जिसकी वजह से पीले रंग का मूत्र आ रहा है, या फिर बहुत अधिक लंबे समय तक मूत्र त्याग ना करने पर भी जो यूरिन होता है उसका रंग पीला हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। मूत्र त्याग के समय दर्द महसूस होना, यदि किसी मनुष्य को मूत्र त्याग करते समय दर्द महसूस हो रहा है तो इसमें आपको देखना चाहिए कि मूत्र त्याग करते समय दर्द क्यों हो रहा है। या तो उसको रीनल स्टोन कोई है जिसकी वजह से उसको दर्द महसूस हो रहा है, या फिर उसमें और कोई संक्रमण हुआ है या और कोई उसे परेशानी है, तो यह आपको देखना चाहिए कि मूत्र त्याग के समय दर्द क्यों महसूस हो रहा है। मूत्र का रुक रुक कर आना, यदि किसी मनुष्य में मूत्र एक साथ नहीं आ रहा है, रुक रुक कर आ रहा है, तो भी एक आ, समस्या है, इसके लिए भी आपको ध्यान देना चाहिए। और मूत्र त्याग के लिए ज़ोर लगाना, जैसे कि जब बुज़ुर्ग लोग हो जाते हैं, जो पुरुष लोग हैं, उनमें एक ग्रंथि मिलती है, पुरस्थ ग्रंथि, जिसे हम प्रोस्टेट बोलते हैं या आम भाषा में गदूद बोलते हैं। जब वह बढ़ जाता है तो वह मूत्र मार्ग को संकुचित कर देता है, जिसकी वजह से मनुष्य को मूत्र त्याग के लिए ज़ोर लगाना पड़ता है। जब वह ज़ोर लगाता है तो वो थोड़ा सा और फैल जाती है, जिसकी वजह से मार्ग जो है थोड़ा सा और सिकुड़ जाता है, तो उसको यूरिन कम आता है या उसको बहुत धीरे धीरे आता है। तो ये सब चीज़ें आपको देखनी चाहिए। एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते आप इन सब चीज़ों को लोगों को जागरूक कर सकते हैं। यदि उन्हें इसमें से कोई समस्या महसूस होती है तो थोड़ा सा पहले घरेलू उपचार करके देखें कि अगर उनसे वो ठीक हो रहा है तो घबराने की बात नहीं है। आराम आगे से इस चीज़ का ध्यान रखें कि इस कमी की वजह से आपको ये समस्या हो रही है, और अगर यह नहीं होती हैं तो उसके बाद आपको उस व्यक्ति को आपको डॉक्टर के पास रेफ़र कर देना चाहिए।
इस प्रकार आज हमने यहाँ पर मूत्र संस्थान, Excretory System या हम बोलें यूरिनरी सिस्टम के बारे में पढ़ा, क्योंकि जो हमारे गुर्दे हैं वह सबसे ज़्यादा कार्य करते हैं अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने का, इसलिए यह उत्सर्जन तंत्र के मेन अंग हैं, मेन ऑर्गन हैं। तो इनके संबंधित कोई भी समस्या यदि होती है तो उसका किस प्रकार आप निवारण करेंगे, देखेंगे और उसमें क्या-क्या चीज़ें रहती हैं, ये सब आज हमने पढ़ा। तो आशा करते हैं कि ये आपके लिए लाभदायक रहा होगा। धन्यवाद।